नमस्कार दोस्तों, मैं Gaurav sir आप सभी का Gaurav ITI Classes में स्वागत करता हूं। आज का जो ये हमारा क्लास है वो WCS का है और WCS first year के लिए, और ये सभी ट्रेड में कॉमन होता है। first year में WCS, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और Engineering drawing सभी का कॉमन ही होता है। तो ये हमारा WCS का क्लास है। इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर एक सौ सतासी तक कर चुके हैं। आज हम क्वेश्चन एक सौ अट्ठासी से करना शुरू करेंगे। लेकिन क्वेश्चन नंबर सतासी में इलेक्ट्रिक पावर का यूनिट वोल्ट नहीं होता, ये हमने गलती से यहाँ पे इसको टिक कर दिया था। इसका मात्रक होता है वाट, जो कि यहाँ पे वाटर लिखा हुआ है, इसलिए वहाँ पे गलती हो गया था। यहाँ पे वाटर लिखा हुआ है, वाटर नहीं, यहाँ वाट होना चाहिए, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट वाट होता है और वोल्ट जो होता है वो हमारा विभवांतर का मात्रक होता है। वोल्ट जो होता है वो विभवांतर का मात्रक होता है, ओम प्रतिरोध का मात्रक होता है, ओम प्रतिरोध का मात्रक होता है, और वाट होता है हमारा इलेक्ट्रिक पावर का, यानी कि पावर यानी शक्ति, शक्ति का मात्रक हमारा वाट होता है। उसके बाद है एम्पियर, तो ये हमारा धारा यानी कि करंट का जो मात्रक होता है वो हमारा एम्पियर होता है। यानी कि वोल्ट होता है विभवांतर का मात्रक, ओम प्रतिरोध का मात्रक, और वाट ये पावर यानी कि शक्ति का मात्रक, और एम्पियर जो होता है वो धारा का मात्रक होता है, ठीक है। तो उसमें ये गलत टिक हो गया था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वाट होगा, ठीक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठासी की तरफ चलते हैं। इसमें हिंदी में जो दिया गया है वो बिल्कुल गलत है। यहाँ पे आर बराबर दिया गया था पाँच सौ पचास, जो कि ये गलत है, यहाँ पे पी होना चाहिए था, लेकिन इंग्लिश में जो है वो सही है। What is the current flow in the bulb, यानी कि बल्ब में कितना का करंट यहाँ पे धारा प्रवाहित हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पी दिया गया है, यानी कि शक्ति हमारा दिया गया है पावर पाँच सौ पचास वाट, ठीक है। पावर को जो है वाट में हम मापते हैं, तो पाँच सौ पचास वाट हमारा दिया गया है। उसके बाद जो हमारा आर है यानी कि प्रतिरोध है वो बाईस ओम दिया गया है। और इसके बाद हमें निकालना है आई। तो कोई भी ऐसा सूत्र नहीं है जिसमें कि डायरेक्ट पी, आई और आर का आ, सेट हो जाए। तो यहाँ पे हमें ओम के नियम में बदलना होगा, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे पेज पे बना देते हैं। एक सौ अट्ठासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ अट्ठासी नंबर क्वेश्चन में हमें दिया गया है पी बराबर पाँच सौ पचास वाट। उसके बाद हमें दिया गया है क्या, आर, आर हमारा दिया गया है बाईस ओम, ये ओम का सिंबल होता है। उसके बाद हमें निकालना है आई, ठीक है, आई बराबर वाट। तो हम जानते हैं कि हमारा होता है V बराबर I R, V बराबर जो I R होता है ये हमारा क्या है, ओम का नियम है, V बराबर I R. तो हमें इसमें V, आई और आर है, जबकि यहाँ पे हमें P निकालना है, हमें V का जरूरत बिल्कुल नहीं है। उसके बाद एक सूत्र हम इससे पहले जो कल हम निकाले थे वो हमारा क्या था, वो हमारा था P बराबर आई वी, पी बराबर आई वी, ये हमारा दूसरा फॉर्मूला था। तो हम इसको पी वाला को हम यहाँ पे भी जो है इसको हम कन्वर्ट करके पी के रूप में ले आएंगे, तो उसके बाद हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमें भी का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, और हमें ज़रूरत किस चीज़ का है, हमें ज़रूरत है इसमें पी का, ठीक है। तो हम भी को कन्वर्ट करके पी में बदल लेंगे। तो हम इसको कन्वर्ट करते हैं, पी बराबर यहाँ पे भी बराबर I R था, तो हम भी के जगह पे I R रख सकते हैं। तो पहले तो हम आई रखेंगे, ठीक है, पी बराबर आई। उसके बाद हम भी के जगह पे भी का मान यहाँ पे क्या दिया गया है, भी का मान दिया गया है I R, तो आई और आर, ठीक है। अब हम इसको निकालेंगे, पी बराबर क्या हो जाएगा, आई, आई को गुना करेंगे तो आई स्क्वायर हो जाएगा और ये हमारा आर आ जाएगा, ठीक है। पी बराबर आई स्क्वायर आर होता है। अब हम इसको इस फॉर्मूला पे बैठा करके हम इसको बना सकते हैं आसानी से। तो अब हमें निकालना है पी हमारा कितना दिया गया है, पी बराबर पी बराबर हमारा दिया गया है पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास वाट, ठीक है। तो अब हम इसको सूत्र पे रखते हैं, तो पाँच सौ पाँच सौ पचास बराबर आई स्क्वायर, आई हमारा दिया नहीं गया तो आई स्क्वायर, और आर हमारा दिया गया कितना, बाईस ओम, बाईस ओम, ठीक है। तो अब हमारा हम इसको इसके बाद हमारा यहाँ पे बाईस ओम जो है वो गुना में है, इसको हम इस साइड लाएंगे तो भागा में आ जाएगा। तो हम इसको निकालते हैं पहले, आई स्क्वायर बराबर पाँच सौ पचास बटा बाईस। अब पाँच सौ पचास से हम बाईस से हमें भागा देना है पाँच सौ पचास में, तो इसको हम काटेंगे कितना से, पहले दो से काट लेते हैं, यहाँ हो जाएगा ग्यारह और ऊपर में हो जाएगा दो दूनी चार, एक पॉइंट दो, दो दूनी चार, एक पर पाँच पंद्रह, दो सत्ता चौदह, एक दो पाँच, हाँ यहाँ पर हो गया दो सौ पचहत्तर, सही है। उसके बाद फिर हमें इसको काटना पड़ेगा। अब हमारा किससे कटेगा, इसके बाद ग्यारह से इसको काटते हैं, तो ग्यारह दूनी बाईस, सत्ताईस में से बाईस घट गया, बचा कितना यहाँ पे पाँच, और पाँच पे पाँच पचपन, तो ग्यारह पच्चे पचपन, तो ये हमारा निकला पच्चीस, ठीक है। ये हमारा पच्चीस निकला है, आई स्क्वायर बराबर पच्चीस। तो हमें अगर आई का मान निकालना होगा तो पच्चीस पे हमारा आ जाएगा अंडर रूट, और इसको हम अगर निकालेंगे तो ये हमारा निकलेगा पाँच, ठीक है। और ये करंट का मान, ये करंट है, तो इसको हम किस चीज़ से सूचित करेंगे, यहाँ पे देख लेते हैं ऑप्शन में, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठासी एम्पियर से, और यहाँ पे आ गया है पाँच एम्पियर, हाँ पाँच एम्पियर, इसका right answer option number D हो जाएगा। और धारा का मात्रक एम्पियर होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच एम्पियर। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ नवासी के तरफ। एक सौ नवासी में कराए कितने पावर की आवश्यकता है, यानी कि हमें पावर पी निकालना है, जबकि हमारा आई दिया गया है और आर दिया गया है, हमें निकालना क्या है, पी निकालना है। तो हम पहले लिख लेते हैं क्या क्या हमें दिया गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ नवासी, क्वेश्चन नंबर एक सौ नवासी में हमें दिया गया है आई दिया गया है और आर दिया गया है। आई बराबर zero point four five five ampere, ठीक है। उसके बाद हमें दिया गया क्या, आर, जो कि प्रतिरोध है, आर हमारा चार सौ चौरासी ओम दिया गया है और हमें निकालना है पी, पी बराबर वाट। तो आप यहाँ देख सकते हैं ऊपर वाला क्वेश्चन में भी हमें पी, आर और आई निकालना था, इसमें भी हमारा पी आर आई है। तो हम इसको फिर से इतना कन्वर्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम जानते हैं कि हमारा सूत्र क्या होता है, पी बराबर आई स्क्वायर आर, ये तो हम जानते हैं पी बराबर आई स्क्वायर आर, तो हम उसी पे इसको बैठा करके हम इसको निकाल लेते हैं। हम यहाँ पे फॉर्मूला लिख लेते हैं पी बराबर आई स्क्वायर आर, जो कि हम पहले से ही निकाल के यहाँ पे रखे हुए हैं। पी बराबर आई स्क्वायर आर, जो कि भी, भी बराबर आई आर और पी बराबर आई भी के मिलाने से हमें बनता है, ठीक है। इतना करने के बाद अब हम इसको सूत्र पे बैठा लेते हैं। तो P बराबर हो जाएगा आई स्क्वायर, आई हमारा क्या दिया गया है जीरो पॉइंट चार पाँच पाँच, इसका स्क्वायर हो जाएगा और गुना में आ जाएगा हमारा चार सौ चौरासी, ठीक है। अब इसको हमें कैलकुलेट करना है, तो P बराबर इसका आप लोग निकालिएगा अगर वर्ग, तो ये हमारा आएगा बीस सत्तर और पच्चीस, इसको आप लोग गुना करके देख सकते हैं, ठीक है। ये आएगा हमारा बीस सत्तर पच्चीस और इसको आप गुना करना है हमें चार सौ चौरासी से, ठीक है। और यहाँ पे एक दो तीन अंक पीछे दशमलव है, तो यहाँ पे हमें छः अंक पीछे दशमलव देना पड़ेगा क्योंकि इसका स्क्वायर किए हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः अंक पीछे दशमलव, तो यहाँ पे दशमलव देने के लिए एक पीछे में हम जीरो लगा सकते हैं, ठीक है। हमारा आ गया जीरो पॉइंट दो जीरो सात जीरो दो पाँच, ठीक है। उसको गुना करना हमें कितना से, हमें गुना करना है चार सौ चौरासी से, ठीक। तो P बराबर हो जाएगा, अब इसको अगर इससे गुना कीजिएगा चार सौ चौरासी से इसको, तो आप अपना कैलकुलेट कर लीजिए, हम इसको बहुत बार कर चुके हैं। तो यहाँ हमारा जाएगा one double zero two double zero और वन डबल जीरो, ठीक है, इतना आ जाता है। और उसके बाद हमें लगाना है इसमें दशमलव, तो दशमलव हमें छः अंक पीछे दशमलव लगाना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो दो चार दो छः अंक पीछे है, तो एक दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे हमारा दशमलव लग जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हमें इसको निकालना क्या था, P निकालना था, और P को हम वाट से यानी कि इसका मात्रक है, तो इसका हो जाएगा एक सौ दशमलव दो जीरो जीरो एक जीरो जीरो वाट। इसका देखते हैं आंसर में है एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ पॉइंट दो, यहाँ पे देख लीजिए एक सौ पॉइंट दो दिया गया है सर, यही है, हाँ एक सौ पॉइंट दो और संख्या को हटा दिया गया है, तो इसका right answer option number C हो जाएगा।
इसका right answer option number C है, एक सौ दशमलव दो। अब क्वेश्चन नंबर चलते हैं एक सौ नब्बे की तरफ। इसमें कह रहा है यदि एडजस्टेबल रजिस्टर में निम्नलिखित के निम्नलिखित लेवल है तो उसकी रेटेड पावर, यहाँ पे हिंदी में गलत दिया गया है, इंग्लिश में देख लीजिए, हमारा दिया गया है किलोमीटर ओम में, ठीक है, किलोमीटर ओम और एम्पियर, यानी कि एम्पियर हमारा किसका मात्रक है, करंट का मात्रक है, और हमें ओम मात्रक हमारा प्रतिरोध का मात्रक है, हमें आर और आई दिया गया है, तो हम इसको लिख लेते हैं। आर हमारा दिया गया कितना, आर दिया गया एक पॉइंट पाँच किलो ओम, ठीक है, और हमें आई दिया गया है जीरो दशमलव जीरो आठ एम्पियर, ठीक, और हमें निकालना क्या है, what is the rated power, power हमें निकालना है इसका। क्वेश्चन नंबर एक सौ नब्बे हमें दिया गया है आर, आर हमारा एक पॉइंट पाँच ओम है, उसके बाद हमारा आई है, आई हमारा zero point zero eight ampere है, ठीक है। हमें निकालना है पी बराबर वाट, और हम अभी देख रहे हैं आई आर और पी, यही वाला है आई आर पी. इसमें हमें जो हम फॉर्मूला निकाले थे क्या था, पी बराबर आई स्क्वायर आर, ये फॉर्मूला तो हम इससे पहले निकाल चुके हैं, अब इसको बार बार बदलना नहीं पड़ेगा। अब हम इस सूत्र पे इसको बैठा करके आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए P बराबर आई स्क्वायर, तो आई कितना है जीरो पॉइंट जीरो आठ है, इसका स्क्वायर हो जाएगा, और उसके बाद हमें गुना करना है आर यानी कि एक पॉइंट पाँच को। अब इसको पहले हम जीरो पॉइंट जीरो आठ का स्क्वायर करेंगे तो हमारा आ जाएगा आठ का स्क्वायर हमारा आता है चौंसठ, ठीक है, और यहाँ पे दो अंक पीछे दशमलव है तो, तो यहाँ पे चार अंक पीछे दशमलव होना चाहिए, तो यहाँ पे दो अंक है और दो हम जीरो लगा करके इसको चार पूरा सकते हैं, तो एक दो तीन चार, उसके बाद हम दशमलव लगा सकते हैं, पीछे भी एक दशमलव लगा सकते हैं। तो ये हो गया zero point zero zero six four. अब हम इसको गुना करेंगे कितना, एक पॉइंट पाँच से, ठीक है। अब एक पॉइंट पाँच से इसको गुना करने के लिए देखिए यहाँ पे दशमलव अगर हम हटाना चाहे, और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया हमारा किलो ओम, यहाँ पे हमारा किलो ओम है, डायरेक्ट ओम नहीं है, किलो ओम है। तो किलो ओम को हमें पहले ओम में बदलना है, तो उसके लिए हमें गुना करना पड़ेगा एक हज़ार से, किलो ओम को डायरेक्ट ओम में बदलने के लिए। तो यहाँ पे हम एक हज़ार से गुना कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक दशमलव अगर हम हटाना चाहें तो एक जीरो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये दोनों जीरो हम हटाना चाहें तो ये दशमलव खिसक जाएगा, यानी कि ये दोनों जीरो हट जाएगा। उसके बाद अब हमें बचा P बराबर zero point six four into fifteen, ठीक है। तो अब हम इसको गुना करेंगे और हमारा आंसर निकल आएगा। तो P बराबर हो जाएगा, इसको आप लोग गुना कर लीजिए, इसका गुना करने के बाद आएगा छियानवे जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दो अंक पीछे दशमलव लगाना है तो दो, दो अंक पीछे हम दशमलव लगा सकते हैं, तो ये हमारा आ जाएगा नौ पॉइंट छः और हमें निकालना है क्या, पावर, पावर का मात्रक होता है वाट, तो नौ पॉइंट छः वाट इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं नौ पॉइंट छः वाट ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं एक सौ इक्यानवे की तरफ। इसमें करा है, यहाँ दिख रहा है एक चालीस वाट के फ्लोरेसेंट लैंप जो कि करंट लेता है, जो उसे प्रकाशमय करने के लिए कितने वोल्ट की आवश्यकता होगी। यानी कि इसमें क्या दिया गया है, वाट, हमें पावर दिया गया है कितना, बीस, और कितना करंट लेता है जिस प्रकाशमय करने के लिए कितने वोल्ट की आवश्यकता होगी, हमें कितने वोल्ट यानी कि विभवांतर हमें पूछ रहा है, ठीक है। और हमें दिया क्या गया है, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा चालीस वाट दिया गया, यानी हमारा पी दिया गया है कितना, चालीस वाट, ठीक है। उसके बाद हिंदी में थोड़ा सा मिस्टेक है, और उसके बाद ऊपर में देख सकते हैं ये एम्पियर में दिया गया है। एम्पियर हमारा क्या होता है, ये यानी कि करंट का मात्रक होता है एम्पियर, जो कि हमारा दिया गया है जीरो पॉइंट एक जीरो, ठीक है। तो हमें और यहाँ पे पी और ए दिया गया है, हमें निकालना क्या है, अब हमें निकालना है वी, ठीक है। पी एम्पियर यानी इसे हम आई भी कर सकते हैं, धारा को हम आई से सूचित कर सकते हैं। आई दिया गया है, पी दिया गया है, और हमें निकालना है अब भी, ठीक है। तो अब हम इसको यहाँ पे लिख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यानवे। तो यहाँ पे हमारा है आई बराबर जीरो पॉइंट एक जीरो, उसके बाद हमारा पी है, पी बराबर चालीस वाट, और हमें निकालना है भी। तो हम जानते हैं यहाँ पे सूत्र हमारा क्या होता है, भी बराबर आई आर, नहीं इसमें आई आर वाला नहीं लगेगा, यहाँ पे पी बराबर आई भी, यानी कि पी बराबर आई भी वाला सूत्र लगेगा। और यहाँ पे हमें भी निकालना है, तो यहाँ से हम भी को अगर हम इस साइड लाएँ तो भी बराबर हमारा हो जाएगा पी बटा आई, ठीक है, पी बटा आई इसका सूत्र हो जाएगा, जो कि P बराबर आई भी से निकला है। अब इस पर हम बैठा करके इसका मान निकाल सकते हैं। तो V बराबर हमारा क्या हो जाएगा, P जो हमारा है चालीस वाट बटा आई हमारा है जीरो पॉइंट एक जीरो, ठीक है। ये दशमलव उड़ाना चाहे तो यहाँ पे डबल जीरो आ जाएगा क्योंकि दो अंक यहाँ है। अब देखिए दस से हमें काटना है चार हज़ार को, तो एक जीरो से एक जीरो हटा दीजिए, ये हो जाएगा आपका चार सौ। और चार सौ हमें क्या पूछ रहा था, भी, चार सौ भी इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं इसमें है कहीं पे, हाँ इस यहाँ पे दिखा दिया गया है चार सौ वोल्ट, ऑप्शन नंबर सी में ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है हमारा एक सौ बिरानवे नंबर क्वेश्चन और इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि एक एक सौ वाट के बल्ब को एक किलो आवर ऊर्जा खपत करने के लिए कितने घंटे की आवश्यकता होगी। यानी कि हमारा एक सौ वाट का बल्ब है जो कि एक किलो आवर ऊर्जा को खपत करने के लिए यहाँ इसको बैठा दिया गया है और कितने घंटे में ये सारा का सारा ऊर्जा को ख़त्म कर देगा। ठीक है, तो इसके लिए एक नया सूत्र यहाँ पे आएगा, उसको आप लोग नोट कर लीजिए। ठीक है, हम एक यहाँ पे नया सूत्र ले आ रहे हैं, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर है एक सौ बिरानवे। तो इसमें हमें P दिया गया है कितना, P हमारा दिया गया है सौ वोल्ट। ठीक है, और ऊर्जा खपत की जमा, ऊर्जा खपत ऊर्जा खपत हमें कितना करना है, एक किलो वाट आवर। ठीक है, एक किलो वाट आवर हमें ऊर्जा खपत करना है। तो ऊर्जा खपत का सूत्र आप लोग लिख लीजिए, यहाँ हम लिख रहे हैं ऊर्जा खपत। तो ऊर्जा खपत बराबर होता है वाट गुना घंटा गुना दिन बटा एक हज़ार। आप लोग इस तरफ से समझ सकते हैं, यानी कि वाट घंटा दिन, तो उसके बदले में वाट के बदले में एक जीरो, घंटा के बदले में एक जीरो और दिन के बदले में एक जीरो। ठीक है, तो इस ये आपका सूत्र है, इसको आप नोट कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए, इससे जो क्वेश्चन है अभी बनने वाला है। ठीक है, ऊर्जा खपत बराबर होता है वाट गुना घंटा गुना दिन बटा एक हज़ार। अब हम इस पर बैठा करके मान निकाल सकते हैं। तो हमें निकालना क्या है, ऊर्जा खपत निकालना है ना, तो हम लिखते हैं ऊर्जा खपत बराबर हमें क्या क्या दिया गया है, हमें वाट दिया गया है, ठीक है, पावर हमें दिया गया है और घंटा दिया गया है, यानी कि हमें किलो किलो आवर घंटा, यहाँ पे दिन का बात नहीं है, किलो आवर घंटा का बात है, तो हमें घंटा निकालना है। ठीक है, तो यह हमारा हो जाएगा वाट गुनी घंटा ये सूत्र में से, और दिन हमें नहीं दिया गया है तो हम दिन को यहाँ पे शामिल नहीं करेंगे, दिन को हम हटा देंगे और बट्टे में हमारा हो जाएगा एक हज़ार। ठीक है, अब हम निकालना चाहें तो हमें एक वाट घंटा दिया गया है, तो एक ऊर्जा खपत कितना है, यहाँ पे देख सकते हैं ऊर्जा खपत जो है हमारा एक किलो वाट घंटा है, तो हमें एक हो जाएगा ऊर्जा खपत की जगह पे, और उसके बराबर हो जाएगा वाट हमें कितना दिया गया है, वाट हमें दिया गया है सौ, एक सौ, ठीक है, और उसको उसके बाद हमें घंटा, तो घंटा हम घंटा एज इट इज रख देते हैं और उसके बटे में हो जाएगा एक हज़ार। ठीक है, अब हम इसको चाहें तो तिरछा गुना कर सकते हैं या फिर काटना चाहे तो आप जिस तरह से निकालना चाहें आप यहाँ इसके बाद आप सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको पहले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको अगर गुणा करेंगे तो हो जाएगा एक हज़ार बराबर एक सौ गुनी घंटा। अगर काटना चाहे तो दो जीरो से दो जीरो जाएगा, यानी कि घंटा बराबर हो जाएगा दस, यानी कि घंटा हमारा कितना निकलेगा दस। तो हमें एक किलो आवर, एक किलो वाट आवर घंटा को हमें ख़त्म करने के लिए अगर सौ वाट का बल्ब है, यहाँ पे कितना बल्ब जहाँ सौ वाट का बल्ब है तो हमें खपत करने के लिए दस घंटे का समय लगेगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है इसमें देख लेते हैं कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है दस आवर। तो हमें दस घंटे की ज़रूरत पड़ेगा एक वाट आवर ऊर्जा को ख़त्म करने के लिए, और वो भी सौ वाट के बल्ब से। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। इसी के साथ आज का क्लास समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में अगले क्लास को हम देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।